पाट का शीर्शक है नदी का सफर किसी भी नदी की शुरुवात उंचे स्थानों या पहाडों से होती है नदी में पानी जहरने से, जील से, बारिश से या फिर हिमके पिघलने से आता है पानी यहां से ढाल के साथ नीचे की ओर बहता है नदी की शुरुवात एक पतली धारा के रूप में होती है आगे चल कर यही धारा गहरी और चौड़ी हो जाती है और एक नदी का रूप ले लेती है तुम्हारे आसपास भी कोई नदी होगी उसके बारे में तुम क्या-क्या जानते हो? जहां से नदी की शुरुवात होती है उस जगह को नदी का उदगम कहते है पहारी ख्षित्र में धाल अधिक होने के कारण नदी का बहाव तेज होता है जिससे नदी गहरी घाटी वी आकार की घाटी बनाती है कई सारी छोटी नदियां मुख्य नदी से मिलती है तथा उसे बड़ी नदी बनाती है इन छोटी नदियों को मुख्य नदी की सहायक नदियां कहते है नदी पत्थर चट्टानों से टकरा कर और तेज बहती है कई धाराएं आकर नदी में मिलती है मच्छवारे और सैलानी नदी के किनारे मच्छियां पकरते है नदी जब उचाई से गिरती है तो जल प्रपात बनता है गोस्थान जहां नदी समुद्र में मिलती है उसे नदी का मोहाना कहते है नदी अपने साथ खूब सारी रेत और मिट्टी लाती है जब कम ढाल होने के कारण बहाओ बहुती कम हो जाता है तो नदी घुमाओदार रास्ते बनाती है जिसे नदी विसर्प यानि मेंडर कहते है नदी यहां गहरी और चोड़ी होती है नदी का सफर